Hello everyone, welcome to Magnet Brains, जहां आपको 100% free of cost education provide की जाती है। मतलब यहां आपको एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद किसी भी तरीके का कोई पेमेंट करने की नीड बिल्कुल नहीं होती है। साथ ही आप यहाँ पर C U E T, N T S C, Olympiad जैसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन भी कर सकते हो 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। सो इसी अच्छी बात से स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को। This is professor Barkha Gupta, your IT educator for class ninth. Class ninth information technology book code 402 का पार्ट बी सब्जेक्ट स्किल्स को कंटिन्यू करते हुए आज इस वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं हम chapter number 6। Yes students, chapter number 5 तक हम पूरा कंप्लीट कर चुके हैं पार्ट बी, जिसमें हमने unit number 1 application of IT and ITS industry को कंप्लीट किया। वहीं हमने यूनिट 2 कंप्लीट किया, जिसमें हमने डेटा एंट्री टूल्स और टाइपिंग स्किल्स को किस तरीके से आप डेवलप कर सकते हो वो समझा था, राइट। और यूनिट 3 की हम शुरुआत कर चुके हैं चैप्टर नंबर 4 से, जिसमें हमने digital documentation के बारे में पढ़ा था, लाइक वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर्स कौन-कौन से होते हैं, क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, क्या फीचर्स उनके होते हैं, एडवांटेजेस क्या होते हैं, कैसे आप डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हो, ओपन करते हो, सेव करते हो, क्लोज करते हो, राइट। एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट में कैसे आप एडिटिंग कर सकते हो, how to edit a document chapter number 5 में हमने समझा। अब इस चैप्टर में बेसिकली चैप्टर 6 में हम देखेंगे how to format a document, क्योंकि इस चैप्टर का नाम है formatting a document. एक बार यदि आपने कोई डॉक फाइल क्रिएट किया, वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर में कोई भी डॉक्यूमेंट बनाया, तो उसमें आप फॉर्मेटिंग कैसे कर सकते हो, क्या ज़रूरत होती है, बेसिकली क्यों ज़रूरत होती है फॉर्मेटिंग करने की, ठीक है। सो बस यही सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में समझने वाले हैं, राइट। और आज की इस वीडियो में हम इस चैप्टर का पहले introduction समझेंगे कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, कितने टाइप की कौन-कौन सी फॉर्मेटिंग आप अप्लाई कर सकते हो। देन नेक्स्ट वीडियो से हम इस चैप्टर को डिटेल में एक एक टॉपिक वाइज क्लियर करेंगे, राइट। सो कोई भी वीडियो मिस नहीं करनी है, क्योंकि क्वेश्चंस यदि आते हैं एग्जाम में तो आपको टॉपिक वाइज सारे लेक्चर्स पता होने चाहिए, सारे टॉपिक्स के बारे में नॉलेज होना चाहिए, राइट। अब फॉर्मेटिंग एडिटिंग जैसे मैंने आपको बताया इजी होता है, हर कोई इजीली कर सकता है ना। undo redo कॉपी पेस्ट किसे नहीं पता है, सभी को पता है। बट जब इनके स्टेप्स लिखने को आती है कि एक से ज़्यादा तरीके होते हैं कॉपी पेस्ट करने के, एक से ज़्यादा तरीके होते हैं undo redo करने के, राइट, तो वो कौन कौन से तरीके होते हैं, what are the steps behind this, तो आपको ये आंसर्स बेसिकली लिखते आना चाहिए जब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। सो अपार्ट फ्रॉम दिस, इस बुक का part A that is employability skills भी हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हमने कुछ चैप्टर्स को डिस्कस किया था। सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है the one and only Magnet Brains पर। डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको लिंक यूट्यूब प्लेलिस्ट की, वहां से आप एक्सेस कर सकते हो, या फिर आप magnet brains dot com website से एक्सेस कर सकते हो, या फिर आप मोबाइल ऐप को भी प्ले स्टोर से डाउनलोड करके सारे वीडियो लेक्चर्स को 100% फ्री ऑफ कॉस्ट कितनी भी बार एक्सेस कर सकते हो, राइट। चलिए शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो को।
जिसमें हम Chapter 6 को डिस्कस करने वाले हैं, that is formatting a document. अब डॉक्यूमेंट कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे सेव करना है, कैसे उसमें एडिटिंग करना है, है ना। सो एडिटिंग में हमने क्या देखा था, बेसिकली एडिटिंग में हमने कुछ टूल्स को समझा था, राइट। जैसे undo कैसे किया जाता है, redo कैसे किया जाता है, कट कॉपी पेस्ट कैसे किया जाता है, कुछ फाइंड रिप्लेस आपको यदि करना है तो आप कैसे करोगे, राइट। उसी के साथ स्पेल ग्रामर चेक फीचर जो है वो भी हमने डिटेल में समझा था, है ना। एंड then इसके साथ हमने थिसॉरस फीचर को कैसे यूज़ करना है, राइट। सो ये सारे जितने फीचर्स मैंने अभी आपको नाम बताया, ये सभी एडिटिंग टूल्स कहलाते हैं, है ना। एडिटिंग और फॉर्मेटिंग दोनों में बहुत अंतर है। क्या बताया मैंने अभी कि एडिटिंग और फॉर्मेटिंग दोनों में बहुत अंतर है। इन दोनों को कभी भी आप एक ही चीज मत समझना। अब आपको ये चीज कैसे क्लियर होगी, क्योंकि आपका Chapter 5 editing a document था और Chapter 6 आपका formatting a document है। इन दोनों चैप्टर को जब आप अच्छे से पढ़ लोगे तो आपके माइंड में ये चीज क्लियर हो जाएगी कि फॉर्मेटिंग का मतलब क्या होता है डॉक्यूमेंट को और एडिटिंग का मतलब क्या होता है डॉक्यूमेंट को। मतलब जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट को एडिट करते हो तो उसमें आप कौन-कौन से टूल्स को इंक्लूड करते हो। बेसिकली एडिटिंग का क्या मतलब होता है, एडिटिंग में हम क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट में कुछ मैनिपुलेशन कर सकते हैं, जैसे आप undo या redo कर सकते हो टेक्स्ट के साथ, ठीक है, या फिर आप यहाँ पे टेक्स्ट को मूव करवा सकते हो, कॉपी कर सकते हो या पेस्ट कर सकते हो, राइट। ये सब एडिटिंग में इंक्लूड होता है। वहीं स्पेल ग्रामर चेक, आपने जो भी कंटेंट लिखा है यदि उसमें कुछ ग्रामेटिकल या स्पेलिंग में कुछ एरर है तो वो भी ऑटोमेटिकली यहाँ चेक हो जाती है, ठीक है। Then find and replace, यदि डॉक्यूमेंट आपका बहुत ज़्यादा बड़ा है तो फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन का भी आप यहाँ यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मतलब 200-300 पेजेस है आपके डॉक्यूमेंट में और आपको कोई लेटर फाइंड करना है या उस पर्टिकुलर किसी लेटर की जगह पे, वर्ड की जगह पे कोई और वर्ड यूज़ करना है तो फाइंड रिप्लेस का आप यूज़ कर सकते हो, right. Next is thesaurus. So ये बेसिकली किसमें इंक्लूड होते हैं आपके, ये सभी ऑप्शंस इंक्लूड होते हैं एडिटिंग में, जो हमने Chapter 5 में समझा, ठीक है। अब जिन्हें भी, जिन भी किसी स्टूडेंट को इन टॉपिक्स में डाउट है या इन्होंने नहीं देखा है वीडियो, तो पहले आप उन सारे वीडियोस को देखना, क्योंकि spell grammar check, find replace ये बहुत इंपॉर्टेंट से टॉपिक्स हैं, हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं, राइट। अब फॉर्मेटिंग का क्या मतलब हुआ, है ना। तो इस चैप्टर में हम फॉर्मेटिंग समझने वाले हैं। So in any profession it is important to keep the documents presentable. Editing से तो आप चेंजेस कर पा रहे हो, मैनिपुलेशंस कर पा रहे हो, राइट, टेक्स्ट के साथ, लेकिन जब अपने टेक्स्ट को आप प्रेजेंटेबल शो करना चाहते हो, अब हर कोई बंदा ऐसा ही चाहता है कि जब भी कोई वो डॉक्यूमेंट बनाए या कुछ लिखे तो ऐसा लिखे या ऐसे प्रिपेयर करे कि सामने वाला जब भी उस डॉक्यूमेंट को या जो भी उसने लिखा है उसे पढ़े समझे तो उसे क्लियरली समझ में आ सके, कि प्रेजेंटेबल वे में हो, ठीक है, प्रॉपर लाइन ड्रॉ हो, प्रॉपर तरीके से स्पेस के साथ लिखा हो, ज़्यादा कटपिट ना हो, है ना। ऐसा ही होता है ना, आप स्कूल में भी अपने आंसर शीट में लिखते हो तो जमा जमा के सुंदर तरीके से लिखते हो, कम कट पिट करते हो, राइट, प्रॉपर जहां आपको जरूरत लगती है वहां मार्जिन लाइन वगैरह सब चीजें प्रॉपर करते हो, है ना। सो वैसे ही हम जब digital documentation में डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रिपेयर करते हैं किसी भी वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर में, तो ऐसा ऐसे तरीके से हम डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करते हैं कि वो प्रेजेंटेबल हो, चाहे हम किसी भी प्रोफेशन की बात कर लें, चाहे कोई एम्प्लॉय किसी ऑर्गेनाइजेशन में रहकर डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करता है या फिर कोई हेल्थ ऑफिसर अपने हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लें, हम मेडिकल्स हॉस्पिटल्स वगैरह में भी बनते हैं डॉक्यूमेंट्स, राइट। एग्रीकल्चर फील्ड की बात कर लें, अब कहाँ डॉक्यूमेंटेशन का यूज़ नहीं किया जाता, हर एक फील्ड में। एजुकेशन में बात कर लें, स्टूडेंट्स को भी पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, सिखाया जाता है किस तरीके से किन टूल्स को आपको अप्लाई करना है, आपका डॉक्यूमेंट आपको कैसे प्रेजेंटेबल बनाना है। आप भी अपने प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाते हो तो प्रोजेक्ट्स वगैरह जब बनाते हो तो उसमें इन एडिटिंग फॉर्मेटिंग टूल्स का यूज़ करते ही हो, right. So in any profession it is important to keep the documents presentable. This can be achieved, और ये आप कैसे अचीव कर सकते हो? By applying some formatting, by applying some formatting effects that make the text और डॉक्यूमेंट विजुअली अपीलिंग, राइट। सो ये जो भी प्रेजेंटेबल यदि आपको अपना डॉक्यूमेंट बनाना है तो उसको आप कैसे अचीव कर सकते हो? सिर्फ और सिर्फ कुछ फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स के थ्रू। अब ये फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स क्या होते हैं जिनकी मदद से आप अपने टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को और ज़्यादा प्रेजेंटेबल और सुंदर बना सकते हो। So formatting means changing the general appearance of the text in a document. Text का अपीयरेंस चेंज करना बेसिकली फॉर्मेटिंग कहलाता है। और टेक्स्ट में मैनिपुलेशन करना, ठीक है, टेक्स्ट को मूव करवाना, कट कॉपी पेस्ट करना, ठीक है, स्पेल ग्रामर चेक करना, टेक्स्ट को चेंज करना, वो आपका एडिटिंग कहलाता है। और यहाँ पर टेक्स्ट के अपीयरेंस में चेंजेस करना फॉर्मेटिंग कहलाता है। दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। एडिटिंग में टेक्स्ट को ही आप बदल सकते हो एडिट करके, लेकिन फॉर्मेटिंग में टेक्स्ट नहीं बदलता है, टेक्स्ट एज इट इज रहता है, उसका अपीयरेंस बदल जाता है। जैसे हम बात कर लें कि आपने फॉन्ट का साइज चेंज कर दिया, फॉन्ट का कलर चेंज कर दिया, फॉन्ट का टाइप चेंज कर दिया, एरियल था टाइम्स न्यू रोमन कर दिया, कैलिब्री कर दिया, तो आपका टेक्स्ट तो एज इट इज है, अपीयरेंस बदलता चला जा रहा है। ब्लू कलर का टेक्स्ट लिखा था, ब्लैक कलर का कर दिया, रेड कलर का कर दिया, टेक्स्ट सेम है, आपने कलर चेंज किया, अपीयरेंस चेंज हो रहा है। आगे बात समझ में? एडिटिंग में आप टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो, राइट, कट कॉपी पेस्ट करवा सकते हो, टेक्स्ट को मूव करवा सकते हो, स्पेल ग्रामर चेक से आप स्पेलिंग वगैरह करेक्ट कर सकते हो। तो एडिटिंग और फॉर्मेटिंग में होप अब आपको डिफरेंस अच्छे से समझ में आ रहा होगा, है ना। सो फॉर्मेटिंग में क्या आता आ जाता है बेसिकली, यदि फॉर्मेटिंग की डेफिनेशन आई तो अब आपको यही डेफिनेशन लिखकर आनी है, that means formatting changing the general appearance of the text in a document. जो भी डॉक्यूमेंट में आपने टेक्स्ट लिखा है उसके जनरल अपीयरेंस को चेंज करने के लिए हम फॉर्मेटिंग का यूज करते हैं। ओके, चलिए, you can enhance the look of a document by doing the following. अब आप कैसे अपने डॉक्यूमेंट को प्रेजेंटेबल बना सकते हो, किस तरीके से उसकी प्रेजेंटेशन को एनहांस कर सकते हो, है ना। सो, इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम इन सभी पॉइंट्स का यूज कर लेते हैं। यही सारे ऑप्शंस को आप यूज कर सकते हो। क्या एग्जाम्पल अभी मैंने बताया था कि आप font size, font colour, font type change कर सकते हो, वही। So changing font and its size, font और उसका साइज चेंज कर कर, है ना, हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। जैसे फॉन्ट साइज और फॉन्ट का टाइप वगैरह कैसे चेंज करते हो, आपने देखा होगा कि इस तरीके से एक बार होती है फॉर्मेटिंग टूल बार में, यहाँ पे 12 साइज डिफाइन होता है। इस एरो पे जब क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको 10, 12, 14, 16 इस तरीके से फॉन्ट दिख जाते हैं, तो आप फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हो, है ना। वही यहाँ पर टाइम्स न्यू रोमन इस तरीके से सिलेक्टेड दिखता है आपको, टाइम्स न्यू रोमन, राइट। और फिर यहाँ एरो होता है, जब इस पर क्लिक करते हो तो नीचे आपको एक लिस्ट खुलती है जिसमें एरियल, कैलिबरी, ठीक है, इस तरीके से कुछ फॉन्ट्स के नाम होते हैं, जो आपको सेट करना है आप वो सेट कर सकते हो, राइट। इसी तरीके से फॉन्ट का कलर आप सेट कर सकते हो। फॉन्ट कलर सेट करने के लिए इस तरीके का एक ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करते हो तो कलर बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाता है जिसमें डिफरेंट कलर्स आपको यहाँ दिखते हैं, red, green, blue, yellow, right. यदि आपको समझ आता हो, आपने कभी चेंज किया हो तो आपको डिफरेंट कलर यहाँ पे शो होते हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो। आप यहाँ से फॉन्ट का कलर वगैरह सेट कर सकते हो, है ना। सो इस प्रॉपर इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, फॉन्ट का टाइप, फॉन्ट का साइज, फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, पूरे चैप्टर में अभी हम डिस्कस करेंगे, राइट। सो बेसिक चीजें हम पढ़ ले रहे हैं कि फॉर्मेटिंग में एक्चुअली इंक्लूड क्या क्या होता है। तो you can change font and its size, highlighting certain words, कुछ वर्ड्स हैं जो आपने लिखे हुए अपने डॉक्यूमेंट में, इंपॉर्टेंट है तो आप उन्हें हाईलाइट भी कर सकते हो। सो हाईलाइटिंग, इन सभी में देखना टेक्स्ट नहीं बदल रहा है, टेक्स्ट एज it is है, उसका अपीयरेंस बदलता चला जा रहा है, that is called formatting. Highlight कर सकते हो आप सर्टेन वर्ड्स को, ठीक है। हाईलाइट करने के भी डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं, आप फिल कर सकते हो बैकग्राउंड में टेक्स्ट के टेक्स्ट के पीछे आप फिल कर सकते हो। जैसे सपोज मैंने यहाँ पर लिखा Magnet Brains, राइट। अब Magnet Brains को मैंने क्या किया, इस तरीके से लिखा हुआ है और इसके बैकग्राउंड में मैंने कोई कलर सेट कर देना है, इसको हाईलाइट कर देना है। तो हाईलाइट करने के लिए हम क्या करेंगे, हाईलाइट करने के लिए हम ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं जिनके थ्रू इस तरीके से हम टेक्स्ट को हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कैसा दिखता है आपका हाईलाइटेड टेक्स्ट। हाईलाइटेड टेक्स्ट आपका कुछ इस तरीके से इंपॉर्टेंट टेक्स्ट जो होता है ना वैसे शो होता है। जो भी आपने डॉक्यूमेंट में इंपॉर्टेंट वर्ड्स, इंपॉर्टेंट लाइंस वगैरह लिखी हुई है, so you can highlight this words also. Next, adjusting line spacing. Okay, अब आपने सपोज यहाँ दो से ज्यादा लाइन लिख दी कुछ इस तरीके से, या आपने अपने पेज में सपोज एक पैराग्राफ लिखा है जिसमें आठ से दस लाइंस हैं, ठीक है, तो आप लाइंस के बीच में भी स्पेसिंग कर सकते हो। सपोज आपने कुछ लाइंस लिखी हुई हैं, ओके, यहाँ पे Magnet Brains के बारे में या हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में, तो ये मल्टीपल लाइंस के बीच में स्पेसिंग आप सेट कर सकते हो, ठीक है। ये दिख रहा है, ये स्पेसिंग होती है, लाइन के बीच में स्पेसिंग आप सेट कर सकते हो 0.5, 1.5, 1.05, 1, 2, 2.5, अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइजेबल लाइन स्पेसिंग आप सेट कर सकते हो। तो लाइन स्पेसिंग के लिए भी टूल कुछ इस तरीके से यदि आपने देखा हो तो आपको दिखता होगा, ठीक है। कभी आपने फॉर्मेटिंग टूल बार में देखा होगा तो आपको समझ में आएगा इस तरीके से लाइन स्पेसिंग का टूल दिखता है। इस पर क्लिक करते हो ना जब, तो यहाँ पे आपको लाइन स्पेसिंग शो होती है, ठीक है। और यहाँ पे कस्टम भी कर सकते हो आप लाइन स्पेसिंग को अपने अकॉर्डिंग, आप लाइंस के बीच में, डॉक्यूमेंट में लाइंस के बीच में स्पेस सेट कर सकते हो।
Clear? Changing case, changing case का मतलब क्या हुआ कि जो भी टेक्स्ट आपने लिखा है उस टेक्स्ट को आप अपर केस में, लोअर केस में, सेंटेंस केस में चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे सपोज मैंने Magnet Brains से स्मॉल लेटर में लिखा है, ठीक है, अब इसे मुझे यदि अपर केस में करना है तो I can change this upper case. ऐसा नहीं कि मुझे पूरा इरेज करना पड़ेगा और फिर से मुझे कैप्स लॉक ऑन करके या फिर शिफ्ट की को प्रेस करके कैपिटल में लिखना पड़ेगा, ऐसा नहीं करना पड़ेगा। आप सिर्फ इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करो और सिलेक्ट करने के बाद में एक ऑप्शन होता है चेंजिंग केस का, ठीक है। चेंजिंग केस का ऑप्शन होता है कुछ इस तरीके से होता है, मे बी चेंजिंग केस का देखना आप लोग, कुछ इस तरीके से होता है चेंजिंग केस का ऑप्शन। तो आप यहाँ से जब भी इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा लोअर केस, अपर केस, ठीक है, lower case, upper case, sentence case, है ना। सो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं। स्मॉल लेटर में लिखा है, जब आपने अपर केस पे क्लिक करा तो ये जो टेक्स्ट आपने लिखा हुआ है वो कैपिटल लेटर में, सभी लेटर कैपिटल लेटर में शो हो जाएँगे, ठीक है। जब आपने अपर केस पे क्लिक करा तब, जब आपने सेंटेंस केस पे क्लिक करा तो सेंटेंस केस पे क्या होगा, पहला लेटर कैपिटल होगा। क्या होगा, पहला लेटर कैपिटल हो जाएगा। तो ऐसे आप केस चेंज कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ भी देखो टेक्स्ट में चेंजेस नहीं हो रहे हैं, टेक्स्ट के अपीयरेंस में चेंजेस हो रहे हैं। सो आप फॉन्ट, फॉन्ट का साइज चेंज कर सकते हो, जो भी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है उसे आप हाईलाइट कर सकते हो, लाइन स्पेसिंग के अकॉर्डिंग टेक्स्ट को एडजस्ट कर सकते हो, जितने भी लाइन के अकॉर्डिंग आपको स्पेसेस देनी है, जो भी आपने टेक्स्ट लिखा हुआ है उसके आसपास कितनी स्पेस देनी है। केस चेंज कर सकते हो, upper case, lower case, toggle case, sentence case, जैसे आपको चेंज करना है। सब डिटेल में हम पढ़ेंगे पूरे चैप्टर में, राइट। अभी जस्ट आप एक ओवरव्यू समझो कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, किससे बेसिकली फॉर्मेटिंग कहा जाता है, है ना। Now setting tabs, margins, borders and shadings, this also included in formatting. Tabs मतलब स्पेसेस, पैराग्राफ के पहले आप टैब स्पेस छोड़ते हो ना, जैसे सपोज आपने ये डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया, फाइन, अब यहाँ पे आप पैराग्राफ क्रिएट कर रहे हो, तो आपने सपोज तीन पैराग्राफ क्रिएट कर दिए, ये पहला पैराग्राफ, दूसरा पैराग्राफ आप क्रिएट कर रहे हो अगेन, ठीक है, then आपने थर्ड पैराग्राफ क्रिएट किया। अब आप पैराग्राफ में स्टार्टिंग में जो फर्स्ट लाइन होती है पैराग्राफ की, वहाँ पे आप टैब स्पेस देना चाहते हो, ठीक है, तो आपने कुछ इस तरीके से टैब स्पेस दिया, आपने इतना स्पेस छोड़ के, जो स्पेस मैं आपको बता रही हूँ, अब ये देखो इतना स्पेस आपने छोड़ा और फिर लिखना शुरू किया। सिमिलरली आपने क्या किया, यहाँ पे भी नेक्स्ट वाले में भी जो आपका पैराग्राफ है उसमें भी कुछ इस तरीके से शो किया, राइट। तो ये क्या हुआ आपका टैब स्पेस हुआ, राइट, कि आप जो भी लिखना स्टार्ट कर रहे हो पैराग्राफ जब भी स्टार्ट करते हो तो एक इक्वल टैब स्पेस देकर ही आप लिखते हो। So this is what this is called tab spaces, right.
अब ये टैब स्पेस टैब की के थ्रू भी दे सकते हो आप, या फिर जो रूलर्स होते हैं ना, रूलर्स पता है ना, हमने डिस्कस किया प्रीवियस टू प्रीवियस चैप्टर में, रूलर्स के थ्रू भी आप टैब स्पेसेस को डिफाइन कर सकते हो, या सेटिंग्स में जाके पेज सेटिंग्स में वहाँ से भी डिफाइन कर सकते हो। वहीं बात कर ले मार्जिन्स की, तो मार्जिन्स क्या हो गई? मार्जिन्स जब आप टेक्स्ट लिखते हो तो upper, bottom, lower, left, right, ठीक है, ये जो आपने पेज के आसपास जो आप मार्जिन सेट करते हो, राइट, कि जिस एरिया में आपको लिखना है, हमने इतने एरिया में लिखा, ये पूरा आपका डॉक्यूमेंट था, तो ये आपने क्या सेट करी, ये आपने मार्जिन सेट करी, राइट, ये क्या हो गई, लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम, है ना, चार मार्जिन आप सेट कर सकते हो, ये आपकी मार्जिन्स हो गई। ओके, जैसे आप अपनी कॉपी में लिखते हो बाकायदा लाइन खींच के प्रॉपर तरीके से लिखते हो, जब आप बोर्ड एग्जाम की कॉपीज में लिखते हो या अपने एग्जाम शीट वगैरह में लिखते हो तो दोनों साइड लाइन खींच लेते हो और फिर उसी के अंदर लिखते हो, है ना, उसी के बाहर नहीं लिखते हो, दैट इज कॉल्ड मार्जिन। तो यहाँ भी आप पेज के डॉक्यूमेंट की मार्जिन सेट कर सकते हो। नेक्स्ट इज बॉर्डर। अब पेज के बॉर्डर भी आप सेट कर सकते हो, एंड डिपेंड करता है कि बॉर्डर आपको क्या सेट करनी है। पेज के आप बॉर्डर भी सेट कर सकते हो और ये डिपेंड करता है कि आप बॉर्डर क्या सेट करने वाले हो, किस तरीके से सेट करोगे। बॉर्डर आपकी डार्क लाइन होनी चाहिए, डैश्ड लाइन होनी चाहिए, डबल लाइन से आप बॉर्डर बनाना चाहते हो, ये सब चीज़ आपकी डिपेंड करती है कि आपको किस तरीके से बॉर्डर बनानी है। सारी फॉर्मेटिंग आप यहाँ पे कर सकते हो। So this is about border. Okay, page की बॉर्डर बना, बना सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो, जिससे आपका पेज अच्छा दिखे, ठीक है। वहीं आप शेडिंग भी दे सकते हो, ठीक है। अब शेडिंग भी अलग-अलग तरीके से आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। So this all are the formatting tools जो आपको एम एस वर्ड प्रोवाइड करता है, या कोई सा भी जो वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर की बात कर लें हम, Libre Office, Open Office, O R G सभी प्रोवाइड करते हैं जनरली, ठीक। नेक्स्ट देखो आप, aligning text on a page. Page पर आप टेक्स्ट को अलाइन भी कर सकते हो। कैसे? ये आपका डॉक्यूमेंट है, यहाँ पे आपने सपोज एक पैराग्राफ क्रिएट किया, तो यहाँ पे देखो ये आपने मार्जिन स्पेस लीव किया हुआ है, ठीक है। अब आप लिखना शुरू कर रहे हो, तो आपने ये पैराग्राफ लिखना शुरू किया, ठीक है, समझ में आया? ये आपने इतनी चार लाइन का एक पैराग्राफ लिखा, तो यहाँ पे देखो बाय डिफॉल्ट, बाय डिफॉल्ट क्या सेट हो रहा है? बाय डिफॉल्ट आप देख रहे हो कि आप पेज के लेफ्ट साइड से लिख रहे हो, ये लेफ्ट साइड हुआ, आप पेज के लेफ्ट साइड से लिखना शुरू कर रहे हो। सपोज आप कुछ ऐसी हेडिंग या कुछ सेट करना चाहते हो जो मिडिल में हो, जो पेज के मिडिल में आए, तो आप स्पेस दे दे के मिडिल में सेट करोगे क्या? नहीं, यहाँ पे हम यूज करेंगे इसके लिए अलाइनमेंट। जैसे आप नॉर्मली जो भी लिखते हो पेज में, तो वो आप लेफ्ट साइड से राइट साइड की तरफ लिखते हो, है ना, बिल्कुल वैसे यहाँ पर भी डिफॉल्ट लेफ्ट साइड से ही टेक्स्ट लिखा जाता है। यदि टेक्स्ट को आप सेंटर में या फिर टेक्स्ट को आप राइट साइड में सेट करना चाहते हो, so it is again possible, ठीक है। सो इसी के लिए बेसिकली हम क्या सेट करते हैं, इसी के लिए बेसिकली हम अलाइनमेंट सेट करते हैं। So this is all about right align, ठीक है, सॉरी सेंटर अलाइन, एंड सेंटर अलाइनमेंट, और ये आपका हो जाएगा राइट अलाइनमेंट, ठीक है। सो तीन टाइप की अलाइनमेंट होती है। एक और अलाइनमेंट होती है जस्टिफाई भी, वो भी समझेंगे हम। Default, left, right, centre and justify, ये चार अलाइनमेंट होती है। और डिफॉल्ट जो अलाइनमेंट सेट होती है वो लेफ्ट अलाइनमेंट होती है। मतलब ये आइकन आपको कुछ इस तरीके से मिलेंगे अलाइनमेंट वाले, देखो है ना, लेफ्ट अलाइन ऐसे आपको दिखेगा, ठीक है, कैसे, कुछ इस तरीके से। आप कभी भी डॉक्यूमेंट देखना, लेफ्ट अलाइन आपको ऐसे मिलेगा। राइट अलाइन की बात करेंगे तो डॉक्यूमेंट पे राइट अलाइन राइट साइड से दिखेगा। सेंटर अलाइन की बात करोगे तो सेंटर अलाइन पेज के सेंटर में आपको इस तरीके से दिखेगा। जस्टिफाई का मतलब होता है कि हर टेक्स्ट आपका जस्टिफाइड रहे, ना सेंटर हो ना लेफ्ट हो ना राइट हो, ठीक है, प्रॉपर पेज में एडजस्ट हो जाए सारे टेक्स्ट, राइट, तो ये जस्टिफाई कहलाता है। इस तरीके से चार अलाइनमेंट आपको मिलती है, clear, left, right, centre and justify. और ये सभी के थ्रू आप अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट कर सकते हो। नाउ क्रिएटिंग बुलेटेड और नंबर्ड लिस्ट। ओके, अब यदि आप कोई लिस्ट बनाते हो तो उस लिस्ट को आप बुलेटेड भी बना सकते हो, नंबर्ड लिस्ट भी बना सकते हो। जैसे सपोज आपको ऐसा कहा गया अपने प्रोजेक्ट में आप इंडेक्स पेज बनाओ, ठीक है, आप अपने प्रोजेक्ट का बढ़िया सुंदर सा फ्रंट पेज बनाया, फ्रंट पेज में बॉर्डर वॉर्डर सेट कर दी, नाम लिख दिया, स्कूल का लोगो वोगो लगा दिया। लेफ्ट साइड में आपने क्या किया, देखो आपने यहाँ पे अपना स्कूल का नाम लिखा हाईलाइट करके, बढ़िया तरीके से स्कूल नेम लिख दिया, यहाँ पे स्कूल का लोगो लगा दिया मस्त तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख दिया, यहाँ आपके प्रोजेक्ट का नाम आ गया, यहाँ पे लेफ्ट साइड में अपना नाम लिख दिया आपने, स्टूडेंट नेम, और जिसे सबमिट कर रहे हो टीचर का नाम लिख दिया। तो ये आपने क्या किया, अब प्रोजेक्ट की आपने बढ़िया तरीके से बॉर्डर वॉर्डर भी सेट कर दी है, ये आपने फ्रंट पेज डिजाइन किया। अब टीचर ने कहा आपसे कि दूसरा पेज बनाओ भाई, दूसरा पेज में अब आप बनाओगे कि आपने अपने प्रोजेक्ट में कितने पेजेस बनाए, कितने टॉपिक्स लिखे हैं, हर एक के लिए आप बाकायदा इंडेक्स पेज बनाते हो। तो इंडेक्स पेज में जो भी इंडेक्सेस आप लिख रहे हो, जो भी टॉपिक, सपोज आपने पांच टॉपिक्स अपने प्रोजेक्ट में डिफाइन किए हैं, अब इन पांचों टॉपिक्स को आप नंबर्स के साथ में इंडिकेट करोगे किस पेज पर है। सपोज ये आपने पेज नंबर भी दे दिए, दस पेज का आपका प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पर आप या तो इसको ए बी सी से दोगे नाम, या फिर आप इन्हें बुलेटेड शो कर सकते हो इस तरीके से, है ना, आप इस लिस्ट को इस तरीके से बुलेटेड भी शो कर सकते हो, या फिर आप इसे वन टू थ्री फोर के नाम से भी शो कर सकते हो सारे इंडेक्सेस को, है ना, जो इंडेक्सेस आपने लिखे हुए हैं। तो आप क्या कर सकते हो बेसिकली, यहाँ पे लिस्ट जब भी प्रिपेयर करनी होती है तो उस लिस्ट को आप बुलेटेड भी क्रिएट कर सकते हो, नंबर्ड भी क्रिएट कर सकते हो, इस तरीके की लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हो। और ये सारे ऑप्शंस आपको वर्ड प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो आपने कभी देखा होगा तो आपको ये ऑप्शंस दिखेंगे, बुलेट के लिए इस तरीके से बने होते हैं, ठीक है। नंबर्ड लिस्ट यदि आपको प्रिपेयर करनी होती है तो वन टू थ्री लिखा होता है, इस तरीके से नंबर्ड लिस्ट आप प्रिपेयर कर सकते हो।
अल्फाबेटिकली ऑर्डर में यदि आपको लिस्ट प्रिपेयर करनी है तो आप अल्फाबेटिकल ऑर्डर में प्रिपेयर कर सकते हो। रोमन नंबर्स में प्रिपेयर करनी है तो इस तरीके से रोमन नंबर में लिस्ट प्रिपेयर कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं और यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स भी आप कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो, नेस्टेड लिस्ट प्रिपेयर कर सकते हो, अलग-अलग तरीके से फॉर्मेटिंग कर सकते हो बुलेटेड और नंबर्ड लिस्ट में, राइट। तो यहाँ पे जब इस टॉपिक को हम पढ़ेंगे फॉर्मेटिंग में रिलेटेड, तो यहाँ हम डिफरेंट टाइप की बुलेट्स नंबर के बारे में समझेंगे और प्रैक्टिकल भी देखेंगे। Now changing text styles and colour. Formatting में टेक्स्ट का स्टाइल और टेक्स्ट का कलर भी आप चेंज कर सकते हो, जिसमें बने बनाए स्टाइल्स मिल जाते हैं आपको, ठीक है। ये कुछ भी फॉर्मेटिंग करने की आपको जरूरत नहीं होती है। स्टाइल्स का जब यूज करते हो ना तो आपको ऑटोमेटिकली हाईलाइटेड टेक्स्ट मिल जाएगा, बिगर स्मॉल फॉन्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है, मतलब बनी बनाई स्टाइल्स मिल जाएंगी। तो आप चाहो तो उन टेक्स्ट स्टाइल को यूज कर सकते हो, चेंज कर सकते हो जो आपने कंटेंट लिखा है उसमें, टेक्स्ट के कलर्स को आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो स्टाइल्स भी आपको बिल्ट इन स्टाइल्स मिल जाती है, या फिर आप अपने स्टाइल्स बनाकर भी उसमें ऐड कर सकते हो, कस्टमाइज कर सकते हो। जितने भी ऑप्शंस हमने देखे सभी को आप कस्टमाइज कर सकते हो, यूज भी कर सकते हो, राइट। सो इतने तरीके से हम किसी भी डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट कर सकते हैं। अब ये जितने भी मैंने वेज आपको यहाँ बताए, किसी में भी टेक्स्ट को बदला नहीं है हमने, टेक्स्ट को एडिट नहीं किया है, टेक्स्ट का अपीयरेंस आप बदल रहे हो, कलर, फॉन्ट, बॉर्डर, साइज वगैरह चेंज कर रहे हो, बट आप टेक्स्ट को एडिट नहीं कर रहे हो। तो दोनों चैप्टर में जो हमने चैप्टर अभी फाइव कंप्लीट किया और जो चैप्टर सिक्स अब हम स्टार्ट कर रहे हैं, दोनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है वो आपको अब अच्छे से क्लियर हो गया होगा, राइट। चलिए, so formatting can be applied using the home tab. अब ये फॉर्मेटिंग आपको कहाँ मिलती है, कौन से टैब के थ्रू आप फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो फॉर्मेटिंग अप्लाई करने के लिए आपको, आपने देखा होगा एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड में यहाँ आपको मिलती है क्विक एक्सेस टूल बार, जिसमें होता है save button, undo button, redo button. यहाँ पे आप सेंटर में आपके एप्लीकेशन का नाम, डॉक्यूमेंट का नाम आ जाता है। यहाँ पे close, minimise, maximise, control buttons आ जाते हैं। देन यहाँ होता है आपका रिबन वाला एरिया, जिसमें डिफॉल्ट होम टैब सिलेक्टेड रहता है। होम के पास फिर आपके व्यू होता है, इंसर्ट होता है, डिफरेंट टैब्स होते हैं, राइट। ऐसे डिफरेंट टैब्स होते हैं। और होम टैब क्या होता है, डिफॉल्ट होम टैब आपका सिलेक्टेड होता है। होम टैब में, होम टैब में ही आपको सारे फॉर्मेटिंग ऑप्शंस मिलते हैं। होम टैब में ही आपको सारे फॉर्मेटिंग ऑप्शंस मिलते हैं, ध्यान रखना। इस तरीके से आपको जितने भी फॉर्मेटिंग ऑप्शन है, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन करना है, ठीक है, आपको फॉन्ट साइज चेंज करना है, बुलेटेड नंबरिंग करना है, है ना, सेंटर अलाइन करना है, राइट अलाइन करना है, ऐसे बहुत सारे फॉर्मेटिंग ऑप्शंस आपको होम टैब में मिल जाते हैं अलग-अलग ग्रुप में, अलग-अलग ग्रुप में। पैराग्राफ में चेंजेस करना है तो पैराग्राफ ग्रुप पे क्लिक करो, फॉन्ट में चेंजेस करना है तो फॉन्ट ग्रुप में चेंज सेट करो, स्टाइल चेंज करना है तो स्टाइल ग्रुप का यूज करो। तो होम टैब में font, paragraph, styles, different groups होते हैं, इनकी मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट कर सकते हो। So formatting can be applied, formatting can be applied Using the home tab. Formatting किसकी मदद से आप अप्लाई कर सकते हो? होम टैब की मदद से, which has font formatting commands in font group, paragraph formatting commands in paragraph group and text style commands in style groups. तो होम टैब में आपके तीन ऑप्शंस होते हैं, कौन-कौन से? यहाँ पे तीन ग्रुप्स होते हैं आपके, फॉन्ट, पैराग्राफ और कुछ स्टाइल्स ग्रुप, ठीक है। सो जिस भी ग्रुप में आप क्लिक करोगे उससे रिलेटेड आपको ऑप्शंस यहाँ मिल जाएंगे, राइट। सो इतना समझ में आ गया कि फॉन्ट ग्रुप पे जाते हो तो फॉन्ट से रिलेटेड सेटिंग आप कर सकते हो, पैराग्राफ ग्रुप में जाते हो तो पैराग्राफ से रिलेटिंग पैराग्राफ में टैब स्पेस देना है, मार्जिन वगैरह सेट करना है, लाइन स्पेस वगैरह सेट करना है, वो सेट कर सकते हो। फॉन्ट में आप font size, font name, font का टाइप सेट कर सकते हो, फॉन्ट कलर वगैरह। टेक्स्ट स्टाइल में आपको बिल्ट इन स्टाइल्स मिल जाते हैं, आप उन स्टाइल को सेट कर सकते हो, स्टाइल को इंपोर्ट कर सकते हो, एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। किसी और स्टाइल को आप कस्टम कर सकते हो, स्टाइल में टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हो, ये सब आपको स्टाइल ग्रुप में मिलता है। Now there are ways of formatting the text for example. तो इतना तो हमें अच्छे से समझ में आ गया कि फॉर्मेटिंग आपको कहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, कहाँ से किस जगह से आपको फॉर्मेटिंग के ऑप्शंस मिलते हैं। तो एम एस वर्ड में होम टैब में हमें ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक। अब कितने टाइप की फॉर्मेटिंग आप अप्लाई कर सकते हो, what are the several ways of formatting text. So there are several ways of formatting the text. First is character formatting, paragraph formatting and page formatting. Page को आप फॉर्मेट कर सकते हो, पेज में आपने कुछ पैराग्राफ्स लिखे हुए हैं, इन पैराग्राफ को आप फॉर्मेट कर सकते हो, ठीक है। होल पेज को आप फॉर्मेट कर सकते हो, होल पेज को आप फॉर्मेट कर सकते हो, पैराग्राफ को फॉर्मेट कर सकते हो। पैराग्राफ में जो इंडिविजुअल वर्ड कैरेक्टर्स लिखे हैं ना, इन्हें भी आप फॉर्मेट कर सकते हो। सारी फॉर्मेटिंग टूल्स आपको पता चल गए हैं कि किस टैब में कहाँ से कैसे मिलते हैं और क्या-क्या फॉर्मेटिंग हम पैराग्राफ में, पेज में और कैरेक्टर्स में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब आने वाली वीडियोस में हम इन तीनों फॉर्मेटिंग को, character formatting, paragraph formatting, page formatting कैसे करना है, क्या होता है, कौन-कौन से ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, वो जानेंगे, राइट। सो बिल्कुल भी नेक्स्ट वीडियो को मिस नहीं करना है, क्योंकि अभी आज की इस वीडियो में तो बेसिकली हमने सिर्फ इतना जाना है कि इस पर्टिकुलर चैप्टर में, चैप्टर नंबर सिक्स में है क्या formatting a document, और formatting a document, editing a document में क्या डिफरेंस था, दोनों चैप्टर को अलग-अलग क्यों दिया हुआ है, है ना। एडिटिंग का क्या मतलब हुआ, फॉर्मेटिंग में आपको इस पूरे चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है ये हमने समझा। कितने टाइप की फॉर्मेटिंग होती है, फॉर्मेटिंग की डेफिनेशन क्या होती है, क्यों फॉर्मेटिंग की जरूरत होती है, इतना हमने बेसिकली आज की इस वीडियो से समझा है। नेक्स्ट वीडियो में हम इनके टाइप्स को डिटेल में समझेंगे। एक एक इंडिविजुअल वीडियो मैंने एक एक पर्टिकुलर टाइप पे बनाई हुई है, जिसके, अ, जिसकी मदद से आप सारे पर्टिकुलर टॉपिक्स को, टूल्स को अच्छे से जान पाओगे, समझ पाओगे।
Right. So dear students, Magnet Brains आपको ना सिर्फ के ट्वेल्व बल्कि C B S E, N T S E olympiad, C U T spoken English, U P Bihar board जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन भी करवाता है hundred percent free of cost with high quality education के साथ, राइट। और अब तो डियर स्टूडेंट्स आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो बुक्स और ई बुक्स की फैसिलिटी भी। मतलब कि यदि आप चाहते हो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड बुक्स या ई बुक्स को एक्सेस करना, या फिर आप किसी स्पेशल बुकलेट को एक्सेस करना चाहते हो, जैसे कि हम बात कर लें MCQ booklet, previous year question paper booklet, या फिर कोई, अ, पर्टिकुलर एनसीईआरटी सॉल्यूशन से रिलेटेड, सैम्पल पेपर से रिलेटेड बुकलेट, तो वो भी पॉसिबल है। कैसे एक्सेस करोगे? डिस्क्रिप्शन में आपको बुक्स ई बुक्स से रिलेटेड लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे तो एक गूगल फॉर्म आपके सामने ओपन होगा, उस फॉर्म में जो भी डिटेल दी हुई होगी अपनी नीड के अकॉर्डिंग उसे फिल कर देना। टीम आपसे कंसल्ट करेगी और आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी। So dear students, Magnet Brains आपको hundred percent free of cost education provide करता है ताकि आप अपनी एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो, साथ ही साथ अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay here, stay happy. Thank you so much.